लाइफ की नौटी कहानी ये हलकड जवानी दोस्तों ये पॉपिलर सोन सुनने के बाद जाहिर से बात आपकी नजरों के सामने सबसे पहला नाम 2012 में आई फिल्म हिरोईन का आ गया होगा जी हाँ जल्द ही हमें हिरोईन तू देखने को मिलने वाली है तो आज कीस वीडियो में हम आपको हिरोईन तू गे बारिम बताने वाले हैं कौन होगी स्टार कास्ट, क्या होगी कहानी और फिल्म कब तक आएगी। अगर आप भी ये बाते जानना चाहते तो विडियो गैन तक बने रहेए। साथ ही बॉलिवुड की इस सूपर हिट फिल्म के लिए लाइक तो बनता है दूस्तों। साल 2012 में बड़े परदे पर प्रसारित हुई फिल्म हिरोईन एक नाटक पर आधारित फिल्म को मदूर बंडार कर ने निर्देशित किया। ये फिल्म माही अरोडा बनी करीना कपूर खान की जिंदगे पर आधारित थी। फिल्म में माही एक 23 तरह और गुस्सा लड़की होती है जो एक तरफ छोटी छोटी बातों से खुश हो जाती है तो छोटी छोटी बातों पर बेहद और गुस्सा भी हो जाती है। माही फिल्मों में काम करने वाली एक एक्ट्रेस होती है जो अपने प्यार को पाने में नाकाम्याब होने की वज़े से स्ट्रेस में आ जाती है और उसका करियर डूब जाता है लेकिन माही उन लड़कियों में सेख होती है जो आसानी से हार नहीं मानती और लगातार मेहनत करत और एक बार फिर सूपर स्टार के चरम पर पहुंच जाती है। ये फिल्म माही बनी करीन कपूर खान की एक फिल्म एक्ट्रेस से लेखर एक सूपर स्टार तक की जर्नी को प्रेजन करता है। जिसमें एक्टर अर्जुन रामपाल और अंदीप हुड़ा भी में लीड में फिल्म में चारचांद लगाते हुद दिख जाते हैं। बस यही थी फिल्म की कहानी जिसने दर्शकों का मन मो लिया। इसके गाने बड़े पॉपिलर हुए। जिसके चलते ये फिल्म काम्याब हो गई। खबरों के मुताबिक फिल्म डारेक्टर मदूर बंडार कर एक फिल्म के क्लाइमेक्स में भी एक्शन, रोमैंस और इमोशनल का ट्राइंगल देखने हो मिलेगा। जैसे देखना बड़ा दिल्चस्प होगा। बात करें फिल्म की स्टार कास्ट की तो इस बार में लीड अक्टर्स के तौर पर अभिनेत्री करीना कपूर खान को यही सज लेकिन अभी तक खुलासा नहीं हुआ है कि फिल्म में सुहाना खान का करेक्टर किस तरहा कहूने वाला है और ना ही इनमें से किसी कलाकार ने फिल्म में काम करने के लिए हां भी बड़ी है। लेकिन जब से दर्शकों को इस फिल्म को लेकर उच्छा देखने को मिल रहा है तो दोस्तों कि आप भी अभिनेतरी करीन अगपूर के उन फैंस में से हैं जो फिल्म हिरोइन 2 का पलके बिछा इंतजार कर रहे हैं या नहीं अपनी राय कॉमेंट वोक्स में दे दीजिए और साधी बॉलिवीड से जोड़ी और भी दिल्चस्प खबरों को जानने के लिए ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए